खनवा सुले में आते हास एक पदम कुंड में गणेश विसर्शन और नौरात्री में दुर्गा प्रतीमा का विसर्शन किया किया था जिससे कुंड भर गया था हाला की नगा निगा में वंचन प्रती नीथियू द्वारा टेंडर ज़ारी कर कुंड की साफ सपाई कराए खई खनवा शहर अती प्राचीन होने के साथ साता खांडव वन के नाम से विख्यात है बारवी शताबदी में चार कुंड बने थे जिसमें से एक कुंड पदम कुंड है धार्मिक मानिता के नुसार भगवान गणेश एवं माता की प्रतीमा का विसर्चन किया चुआता है साथ साल बाद अब हो रही कुण की सफाय की दुरा सौ साल पराना असी किलो वचनी कछ्वे को बहा निकाला किया कछ्वे को देखने के लिए लोगों का जमावडा लगा गया था और परनेता नवीन शर्मा ने बताया कि असी किलो वचनी इस कछ्वे को उठाने के लिए चाल लोगों द्वारा कुंड से बाहा निकाला किया था कि अधिर के मंधिर अपना प्रमा अंधिर है यह था कुंड का नगानेजी माताजी वेशन पूरे हैं होती पूरे सब्दों के गणेजी वह सपाई अभी चल्डू हो गई इसकी नगानिकम के दवारा पूरे सपाई का सब क्राव चल्डू है था तो यह भी तो लोगा उप् पांडों के त्रेम का उंद लेगे शिता मिया को प्यास बेगी ती बुलते राम भोगा ने तीर मारवा ताय हो कि बाद में स्रडू में शता अबदी का है पांडो तो यह भा चुट बास के बाद में यहीं स्रब्स हम शे साल वात अब सपाई का टिंड़ निकला था इसके प्राचिन चीज को सभाई करवाया गया है।